नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily one liners 27 March 2022। आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहला पेसर स्कीम। पेसर स्कीम का फुल फॉर्म क्या है? Polar science and cryosphere research scheme. Cryosphere का मतलब क्या है? वो एरिया अर्थ का जहां पानी फ्रोजन है, मतलब पोलर एरियाज में पानी जो है मैक्सिमम आपको आइस के रूप में मिलेगा, ग्लेशियर के रूप में मिलेगा। तो जो frozen part of the earth है ना, उसे क्रायोस्फीयर बोलते हैं। तो polar science and cryosphere research scheme का ऑब्जेक्टिव ये है to improve our understanding of polar science and cryosphere system. तो पोलर एरियाज के बारे में, पोलर साइंस के बारे में ज्यादा समझना, रिसर्च करना और क्रायोस्फीयर सिस्टम के बारे में भी ज्यादा समझना, ये polar science and cryosphere research scheme का ऑब्जेक्टिव है। अब देखिए, ये जो polar science and cryosphere research scheme है, इसके अंदर अलग-अलग इंडियन रिसर्च प्रोग्राम्स है, like Indian Arctic programme, Antarctic programme, cryosphere and climate programme, southern ocean programme, etcetera etcetera. आपको पता है आर्टिक रीजन में और अंटार्कटिक रीजन में हमारे रिसर्च स्टेशन है। आर्टिक रीजन में जो रिसर्च स्टेशन है उसका नाम है हिमाद्री। अंटार्कटिक रीजन में तीन रिसर्च स्टेशन है जिसमें दो ऑपरेशनल है। सबसे पहला गंगोत्री, भारती एंड मैत्री। इसमें गंगोत्री जो है अब ऑपरेशनल नहीं है, ऐसे लॉजिस्टिक बेस उसे यूज किया जा रहा है। Only Bharati and Maitri operational है। और एक इंफॉर्मेशन ये है, forty first Indian scientific expedition to Antarctica, Antarctica अब चल रहा है। Now pacer scheme implement कौन कर रहा है? National centre for polar and ocean research, an autonomous institute है under the ministry of earth sciences. India के जितने Arctic and Antarctic research expeditions वगैरह ना, उसका nodal agency national centre for polar and ocean research है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए ये जो एन सी पी ओ आर है, national centre for polar and ocean research, कहाँ पे लोकेटेड है। अगला है dare to eradicate TB. Minister of science and technology doctor Jitendra Singh data driven research to eradicate TB, dare to eradicate TB launch किया है on the occasion of world TB day. World TB day कब था? ट्वेंटी फोर्थ मार्च को था, राइट। अब देखिए, ये जो डेयर टू एरा टीबी है, ये बेसिकली एक अम्ब्रेला टीबी प्रोग्राम रहेगा under the department of biotechnology. इसमें कई सारे इनिशिएटिव्स होगा। Indian tuberculosis genomic surveillance consortium, Indian TB knowledge hub webinar series, horse directed therapies against TB, developing an evidence based regimen for treating extra pulmonary TB, etcetera etcetera. तो बेसिकली दोस्तों टीबी को एराडिकेट करना है, तो इसके लिए काफी सारे एक्टिविटीज ऑलरेडी प्लान्ड है। तो ये जो डेरा सॉरी डेयर टू एरा टीबी जो है एक अम्ब्रेला प्रोग्राम जैसे एक्ट करेंगे, जिसके अंदर कई सारे इनिशिएटिव्स होगा, जैसे मैंने आपको बोला। इसमें एक लिखा है एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी करके, ये क्या होता है? देखिए नॉर्मली ट्यूबरकुलोसिस जो है लंग्स को अफेक्ट करता है। जब लंग्स के बाहर ट्यूबरकुलोसिस होता है ना, उसे एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी बोलते हैं, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। Now tuberculosis is caused by a bacterium called mycobacterium tuberculosis. आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए ट्यूबरकुलोसिस के अगेंस्ट जो वैक्सीन यूज करता है उसका नाम क्या है?
अगला है GI tag for the Woraiyur cotton sari. सबसे पहले जीआई टैग का मतलब क्या होता है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग। कोई भी एक प्रोडक्ट, चाहे वो हैंडीक्राफ्ट हो, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट हो, उसकी ओरिजिन की वजह से, मतलब जहां से वो प्रोडक्ट ओरिजिनेट होता है उसकी वजह से अगर कोई स्पेशलिटी है तो वो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग के लिए अप्लाई कर सकता है। इसके बाद जीए रजिस्ट्री चेन्नई जो है उस प्रोडक्ट के बारे में देखेंगे। इसके बाद इन्हें जीए टैगिंग देता है। जीए टैगिंग मिलने के बाद उस प्रोडक्ट को थोड़ा बहुत एक्सपोजर मिल जाता है, मार्केटिंग मिल जाता है, बेसिकली एक टाइप का पैटर्न मिल जाता है ताकि वो प्रोडक्ट को कोई और कॉपी ना कर पाए। ठीक है, आप देखिए तमिलनाडु में तिरुचि डिस्ट्रिक्ट में वोरयूर जगह में से जो कॉटन साड़ी ओरिजिनेट होता है उसे मिला है जीए टैग। ये मनामेडु करके एक जगह में प्रोड्यूस होता है, located on the banks of river Kaveri. तो कावेरी नदी किनारे मनामेडु करके एक जगह से ये ओरिजिनेट होता है। नाम क्या है? Woraiyur cotton sari, right. The cotton yarn is procured from Coimbatore and Rajapalayam and dyes are obtained from Jayankondam. ये सब तमिलनाडु का अलग अलग जगहों का नाम है, बस आप ये ध्यान दीजिएगा। वोरयूर कॉटन साड़ी, तिरुचि डिस्ट्रिक्ट, तमिलनाडु। और जीए रजिस्ट्री के बारे में मैंने आपको बताया जो चेन्नई में लोकेटेड है। अगला है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना। सेंट्रल गवर्नमेंट ने यह डिसीजन लिया है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना को और छह महीने के लिए एक्सटेंड करने के लिए। मतलब अभी के हिसाब से सितंबर 30 2022 तक ये स्कीम रहेगा। टोटल इंप्लीमेंटेशन कॉस्ट होगा 80,000 करोड़ रुपीस का। एक्चुअली प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना अनाउंस हुआ था मार्च 2020 में, जब कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के बाद पहला लॉकडाउन इंपोज हुआ था। वैसे ये जो स्कीम मार्च थर्टी फर्स्ट 2022 को एंड होना चाहिए था, पर अभी छह महीने का एक्सटेंशन मिल चुका है। इस स्कीम के under government free 5 kilograms of food grains per person provide करते हैं to more than 80 crore beneficiaries. आप देखिए जो बेनिफिशरीज है वो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर कवर्ड होनी चाहिए। अब देखिए ये जो न्यूज़ है ऑलरेडी डेली न्यूज़ एनालिसिस में इंक्लूडेड है, तो डेली न्यूज़ एनालिसिस में हर्षित सर आपको इन डिटेल में समझा देंगे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना के बारे में। अगला है एक्सरसाइज सुरक्षा कवच सेकंड। सुरक्षा कवच सेकंड एक कंबाइंड एक्सरसाइज है between Indian Army Agnibaaz division and Maharashtra police. ये रिसेंटली पुणे में हेल्ड हुआ। इस ड्रिल में Indian Army counter terrorism task force, Maharashtra police anti terrorism squad, army and police dog squads, quick reaction teams, bomb disposal teams, ये सब शामिल हुए थे। अब देखिए इस एक्सरसाइज का ऑब्जेक्टिव क्या था, to coordinate the police and army's protocol and drills. देखिए जब एक टेररिस्ट अटैक होता है तब क्या है, आर्मी का अलग प्रोटोकॉल्स रहते हैं उस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए, पुलिस का अलग होता है। इन दोनों को कोऑर्डिनेट करना, एक दूसरे ड्रिल्स को समझना, ये इस एक्सरसाइज का ऑब्जेक्टिव था। अगर कोई टेररिस्ट अटैक होता है उस टाइम पे रिएक्ट करने के लिए। And the goal of the exercise was to promote interoperability between the two organisations. वही मैंने बोला दोस्तों, दोनों ऑर्गेनाइजेशंस के बीच में इंटरऑपरेबिलिटी मेंटेन करना, ये इस एक्सरसाइज का ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव था। Final news, lieutenant general Vinod G Khandare as adviser. देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का टॉप ब्यूरोक्रेटिक पोजीशन आप बोल सकते हो डिफेंस सेक्रेटरी। अब डिफेंस सेक्रेटरी के साथ क्लोजली एसोसिएट होने के लिए, उन्हें की स्ट्रैटेजिक इनपुट्स एंड एडवाइस देने के लिए as an adviser in the ministry of defence appoint किया है लेफ्टिनेंट जनरल विनोद जी खंडारे साहब को। वैसे विनोद जी खंडारे साहब आर्मी से जनवरी 2018 में सुपर एनुएट हुए थे, तब से लेके अक्टूबर 2021 तक वो मिलिट्री एडवाइजर थे in the national security council secretariat under the prime minister's office. तो ध्यान दीजिएगा, ये जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटरिएट है, this is under the prime minister's office, not under the ministry of defence. ये भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो उधर मिलिट्री एडवाइजर थे लेफ्टिनेंट जनरल खंडारे साहब। अब देखिए इनका रोल क्या क्या होगा। देखिए role is very simple. Defence secretary को की स्ट्रैटेजिक इनपुट्स देना, एडवाइस करना on affairs related to defence policy, preparedness and related activities including international defence cooperation, maritime security, defence space. तो बेसिकली डिफेंस से रिलेटेड की स्ट्रैटेजिक इनपुट्स देना, एडवाइस करना, ये सब adviser in the ministry of defence का मेजर रोल्स होगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.